श्री गुरु ग्रंथ साहब गौड़ी महला पहला। ब्रह्मे गर्भो किया नहीं जानिया, वेद की तृप्ति पड़ी पछतानिया, ਜਾਂ प्रभ विसरे तही मनो मानिया। ऐसा गर्भ बुरा संसारे, जिस गुरु मिले तिस गुरबु निवारे। बड़ी राजा माया अहंकारी, जगत करे बरु पार अफारी। बिनु गुरु पूछे जय पर नारी। हरि चंदो दान करे जिस लेवे, बिन गुरु अंत न पाई अभेवे। आपी भुलाए आपी मति देवे, गुरमति हिरनाखस दुराचारी। प्रभु नारायण गर्भ परहारी, प्रहलाद उदारे कृपा तारी। भुल्लो रावणु मुग्धो अचेती, लूटी लंका शीस समेती। गर्भी गया बिन सतगुरु एती। शस्त्र बाहु मधु कीट मही खासा, हरना खसूले नक्सु विदासा। दैत संधारे बिनु भगती अधियासा। जरा संधि कल जमन संधारे, रक्त बिजू कल निमु विदारे। दैत संधारी संत निस्तारे। आपे सतगुरु शब्द विचारे, द्वेजे भाई द्वैत संघारे। गुरमुख साची भगत निस्तारे। बूढ़ा दुर्योधन पति खोई, रामू ना जानिया करता सोई। जन को दुखी पच्चे दुख होई। जन्म जे गुरु शब्द न जानिया, क्यों सुख पावे भरमी भुलानिया। इको तिल भुले बोरी पछतानिया। कंसु केसु झाड़ूड़ न कोई, रामू ना चीनिया अपनी पति खोई। बिनु जगदीश ना राखे कोई, बिनु गुरु गर्भु ना मेटिया जाई। गुरमति धर्मु धीरजो हरि नाई, नानक नामो मिले गुण गाई। ब्रह्मा ने अहंकार किया कि मैं इतना बड़ा हूं, कमल नाभि से कैसे उत्पन्न हो सकता हूं। उसने परमात्मा की अनंतता को नहीं समझा। जब उसका अभिमान तोड़ने के लिए उसके वेदों के चुराए जाने की विपत्ति उस पर आ पड़ी तो वह बहुत पछताया। जब उसने परमात्मा को स्मरण किया तब उसे विश्वास आया कि परमात्मा ही सबसे महान है। जगत में अहंकार ऐसा विकार है जो बहुत नीच है। जिस भाग्यशाली मनुष्य को गुरु मिल जाता है वह उसका अहंकार दूर कर देता है।
राजा बलि को माया का मान हो गया। उसने बड़े यज्ञ किए। अहंकार में बहुत अधिक अभिमानी हो गया। अपने गुरु की सम्मति लिए बिना उसने ब्राह्मण रूपधारी विष्णु को दान देना मान लिया और पताल में चला गया। ऐसे ही हरीशचंद्र भी दान करता था। दान की शोभा में मस्त रहा। गुरु के बिना वह भी यह नहीं समझ सका कि परमात्मा के गुणों का अंत नहीं है। उनका भेद नहीं पाया जा सकता। उसकी सृष्टि में अनगिनत दानी हैं, पर जीव के क्या वश? परमात्मा आप ही बुद्धि देता है। फिर दुर्मति के कारण हिरण्यकश्यप दुराचारी हो गया। पर नारायण प्रभु आप ही अहंकारियों का अहंकार दूर करने वाले हैं। उसने कृपा की और प्रहलाद की रक्षा की, हिरण्यकश्यप का अभिमान भंग किया। मूर्ख रावण अज्ञानवश कुमार गामी हो गया। परिणाम स्वरूप उसकी लंका लूटी गई और उसका सिर भी काटा गया। अहंकार के कारण गुरु की शरण लिए बिना अहंकार के मद में रावण बर्बाद हो गया। सहस्त्रबाहु को परशुराम ने मारा, मधु तथा कैटभ को विष्णु ने मार दिया, महिषासुर दुर्गा के हाथों मृत्यु को प्राप्त हो गया, हिरण्यकश्यप को नरसिंह ने नाखनों से फाड़ दिया। ये समस्त राक्षस प्रभु की भक्ति से खाली होने के कारण मारेगी। परमात्मा ने राक्षस मार करके संतों की रक्षा की। जरासंध तथा काल यवन श्री कृष्ण के द्वारा नष्ट हो गए। राक्षस रक्त बीज दुर्गा के हाथों मारा गया। राक्षस कालनेमी विष्णु के त्रिशूल से चीरा गया। इस समस्त क्रीड़ा का स्वामी परमात्मा आप ही गुरु रूप होकर के अपनी गुण स्तुति की वाणी को विचारता है। आप ही दैत्य की माया के मोह में फंसा करके मारता है। आप ही गुरु की शरण पड़े व्यक्तियों को अपने स्मरण में, अपनी भक्ति में जोड़ करके संसार समुद्र से पार उतारता है।
दुर्योधन अहंकार में डूबा और अपनी प्रतिष्ठा गवा बैठा। अहंकारवश उसने परमात्मा को नहीं स्मरण रखा। परंतु जो परमात्मा के दास को दुख देता है, वह उस दुख के कारण आप ही दुखी होता है। उसे आप ही वह दुख मृत्यु कारक हो जाता है। राजा जन्मजय ने अपने गुरु की शिक्षा को नहीं समझा, लेकिन अहंकार के कारण ब्रह्म में पढ़ करके कुमारगामी हो गया। फिर सुख कहाँ से मिलता? थोड़ी सी भूल होने पर दोबारा पश्चाताप किया। कंस, केशी, चाणूर के बराबर कोई नहीं था, पर अहंकारवश इन्होंने परमात्मा की लीला को नहीं समझा और अपनी प्रतिष्ठा गवा ली। अपनी शक्ति का अहंकार मिथ्या है। करतार के अतिरिक्त दूसरा कोई किसी की रक्षा नहीं कर सकता है। अहंकार बहुत शक्तिशाली है। गुरु की शरण लिए बिना इस अहंकार को कोई मिटा नहीं सकता। जो मनुष्य गुरु की शिक्षा धारण करता है, वह अहंकार मिटा करके धैर्य धारण करता है। धैर्य बड़ा महान धर्म है। हे नानक, गुरु की शिक्षा पर चलने से ही हरि का नाम प्राप्त होता है और जीव हरि की गुण स्तुति करता है।